दीती रात छतरपूर में सागर कानपूर हाईवे पर गुलगंज थाना छेतर के अंतरगत किसी अग्यात बाहन ने एक बाइक को टक्कर मार दी जिससे बाइक पर सवार दो युवकों की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई बताए गया है कि दोनों मौत तक चचेरे भाई थे घटना के बाद एंबुलेंस की मदद से दोनों के शवों को जिला अस्पताल लाया गया जहां मंगलवार की सुभा उनका पूस्ट माटब हुआ जनकारी के मुताबिक गुलगंज थाना चेतर के ग्राम गढ़ा कांटी के रहने वाले 29 वर्षिय यूगेंदर कुश्वाहा अपने चचेरे भाई 24 वर्षिय भागिरत कुश्वाहा के साथ किसी काम से अंगौर गए थे रात करीब 11 बजे जब बैए अपने घर बापस जा रहे थे तब ही हाईवे पर अंगौर और गुलगंज के बीच किसी अग्यात बाहन ने उनकी बाई को टकर मार दी टकर इतनी जोरदार थी कि दोनों की घटना इस्थल पर ही मौत हो गई गटना के बाद टकर मारने वालों की तलाश की जा रही है इस सूचना राहगीरों ने पुलिस को दी जिसके बाद एम्बुलेंस की मदद से शव को अस्पताल लाए गया परीजनों को सूचित किया गया मंगलवार की सुबा परीजनों की मौझूदगी में दोनों मृत्कों का जिलास पताल में पुस्ट मार्टम किया गया और इसके बाद शव परीजनों को सौपे गए एक ही घर में एक ही गाओं में दो भाईयों की इस मौत से पूरे गाओं में सन्नाटा है गलगएंज में थे लोगो पता ही निए को जा रहा थे को नहीं जा रहा थे और पता नी कौन सा बहान इनको मार गया हम लोगो को तो खाबर मिली हम लोगा इस जब तक है मुले से छोड़ गई ती च्छा तारपर ने यह आनगवारा गलगएंज के बीच में हुगा